हनुमान जी कहते हैं कि देखो भाई, जैसे हम राम जी की कथा सुनने के रसिया हैं, वैसे ही तुमको भी मेरे भगवान की कथा सुनने का रसिया बनना चाहिए। यदि तुम मेरे भगवान की कथा सुनने के रसिया हो गए तो हमारी समीपता तुम्हारे साथ सदैव रहेगी। हम हमेशा तुम्हारे साथ। मेरे प्रभु का जो सखा बन जाता है उसकी सब प्रकार से रक्षा करना मेरा परम धर्म बन जाता है। मेरे प्रभु का सखा, ईश्वर के साथ सखा जैसा व्यवहार करो। अपने मित्र को मिलने जाते हो तो आप मित्र की इच्छाओं के अनुसार उसकी सेवा लेकर प्रस्तुत होते हो। ऐसे भगवान, मेरे भगवान को मिलने जाओ तो हनुमान जी कहते हैं उनकी इच्छा अनुसार उनकी सेवा लेकर प्रस्तुत हो। हरी इच्छा याद रखना, जीवन में आपकी कोई इच्छा नहीं चल सकती। कमला दीदी, हम नहीं कहते जैसे आप भूत भावन भगवान भोलेनाथ कहती हो, जैसे एक महीने तीस दिन पूरे सावन महीने में आप रोज जल चढ़ाने में चूकते नहीं हो, बेल का पत्ता चढ़ाने में नहीं चूकते, समी का पत्ता चढ़ाने में नहीं चूकते। भगवान भोलेनाथ कहते हैं और विचार करके कहते हैं, बिना विचारे नहीं कहते वो। विकास बाबू कितनी सुंदर पंक्ति कही है। हरि इच्छा भाव
वे बलवाना
हरि
हरे इच्छा भावे बलवाना
बल हृदय विचार सम सुजा
सुजाना हरि इच्छा भावे बलवाना
हृदय
हृदय विचार सुजाना हरि दीक्षा।
मिथिलेश यादव जी, पत्रकार जी, भगवान की इच्छा के बिना जीवन में किसी के साथ कुछ नहीं होता। हम अपनी भी इच्छा उसी में जोड़ दें। राधा कृष्ण बाबू, ये पंक्ति यदि हमको याद रहे ना तो हमारी जिंदगी में कोई चूक हो ही नहीं सकती, क्योंकि भगवान शंभू जी को सुजान कहा गया है और हृदय से विचार कर कहते हैं, हृदय विचारत शंभु सुजाना। हनुमान जी महाराज की पूजा गली गली में क्यों होती है? हनुमान जी कोई काम बिना विचारे नहीं करते, और रावण जी भी विचार करते हैं, पर गीता बिटिया वो कब विचार करते हैं? जब काम बिगड़ जाता है। अंतर इतना ही है। रावण जी विचार गोष्ठी बुलाते हैं, लेकिन तब जब आधी से ज्यादा सेना मर जाती है, तब विचार करने के लिए, मंत्रणा करने के लिए मंत्रियों की मीटिंग बुलाते हैं। और हनुमान जी कोई काम बिना विचारे नहीं करते। कपि कर हृदय विचार, दीन मुद्रिका डारी तब। मुद्रिका आप सीता मैया को दो कि ना दो, विचार किया उस पर। हमको आपको भी अपने जीवन में खूब विचार करके कोई काम करना चाहिए। हनुमान जी महाराज कहते हैं, लवकुश भैया, हमने जो भी काम किया वो विचार करके किया। हमने सीता मैया को कथा भी सुनाई तो उसके पहले विचार किया कि क्या करूं।
बाप, कहीं कहीं हमसे भी चूक हुई है लोकुश भैया, आपसे भी चूक। हाँ, यात्रा चल करके समुद्र के किनारे पहुंची और जैसे ही समुद्र के किनारे हम सब लोग अपना डेरा डाले थे कि सामने से लंकेश के भाई विभीषण का पदार्पण हुआ। हमसे विभीषण ने पूछा था कि मेरे जैसे पापी को यदि हम भगवान की शरण में आए तो क्या भगवान हमको अपनाएंगे? तो हनुमान जी ने कहा था, हनुमान जी कहते हैं लवकुश भैया, मैंने कहा कि मेरे जैसे बंदर को यदि भगवान ने अपने जीवन में आत्मसात कर लिया, असमय अधम सखा सुनु मोहु पर रघुवीर, किन्हीं कृपा समीर गुण भरे विलोचन नीर। इतना बलवान आदमी है, इतना बुद्धिमान आदमी है, सभी शस्त्रों से अजेय है। दिलीप बाबू, वह जब भगवान की कृपा प्राप्त करता है तो आंखों में आंसू भर के कहता है, संतोष यादव जी, असमय अधम सखा सुनो मोहु पर रघुवीर, किन्हीं कृपा समीर गुण भरे विलोचन नीर। कमला दीदी, जिस भगवान ने हमको स्वस्थ प्रसन्न रखा है, उस परमात्मा को संतलाल बाबू धन्यवाद देते समय हमारी आंखों में तनिक आंसू हो कि प्रभु आपने कितनी कृपा कर रखी है मेरे ऊपर, मैं कितना धन्य हूं कि मेरे जैसे पापी को भी आपने इस प्रकार का अवसर दिया है।
जो व्यक्ति रोज रोज पल पल परमात्मा के समीप रहता है, अपने आप को यह कहते हुए कि मैं मेरे जैसे पापी को, मेरे जैसे अपराधी को, अपना अपराध आप सबको हमको मालूम है कि हमने कब कहां कैसे गलतियां की हैं, हम अपराधी हैं, और अपराधी को बड़ी विनम्रता के साथ अपना अपराध सर्वसमर्थ के सामने स्वीकार करना चाहिए। हाँ। प्रभु सर्वसमर्थ हैं। एक बार आप कह तो डालो आंखों में आंसू भर के, रोशनी बच्ची, हम भगवान आपके अपराधी हैं। अगरबत्ती दिखाओ भगवान को, कहो, पूजा करने बैठो तो कहो, फूल चढ़ाने बैठो तो कहो, तीर्थ में जाओ तो कहो, किसको? भगवान को, कि मैं अधम हूं, मैं आपके लायक पात्र नहीं हूं, फिर भी आपने मेरे पर इतनी कृपा कर रखी है कि आपने हमें सब प्रकार के सुखों से पूरित किया है। हा? कोई एक बेटे के लिए तरस रहा, आपने हमको दो दो बेटे दिए। कोई एक मकान के लिए तरस रहा, हमको आपने दो दो मकान दिए। कोई एक गाड़ी से चलने के लिए तड़प रहा, मुझे आपने दो दो तीन तीन गाड़ियां दी। किसी के पास एक साड़ी नहीं है अच्छी सी, हमारे पास तो रेशम की दस साड़ियां आपने दी। है? किसी के पास पहनने के वस्त्र नहीं है, आपने हमें नंगा नहीं रखा। अरे मेरे जैसे को आप भगवान को कभी बात करो ना उनसे, बात कर तो करते समय आप उनके समीप रहोगे। आप कहोगे बात करते समय समीप रहेंगे, हम थोड़ो कहते हैं इस बात को, स्वयं परमात्मा कहते हैं, हे अर्जुन, ये लोगों को भ्रम है, और भ्रम के लिए तो कथा नहीं सुनी जाती है। लोगों को भ्रम है, क्या भ्रम है? कि मैं वहां हूं, मैं वहां हूं। कोई कहता तीर्थ में मिलेंगे, कोई कहता मंदिर में मिलेंगे। ये लोगों का भ्रम है। भ्रायंत सर्वभूतानि, सारी दुनिया में लोग भ्रमित हैं। किसके चक्कर में? यंत्रारूढ़ान माया, मेरी माया के चक्कर में लोग फंसे हुए हैं। पर मैं अपना परिचय दूं तो हे अर्जुन, मैं सबके हृदय में रहता हूं। हृदय से अर्जुन तिष्ठति। मैं जितना गीता के हृदय में रहता हूं, उतना ही अनीता के हृदय में रहता हूं, उतना ही सुनीता के हृदय में रहता हूं, उतना ही नंद रानी के हृदय में रहता हूं। सबके राध्यो बाबू परमात्मा कहते हैं, मैं यत्र तत्र सर्वत्र तीनों जगह विराजमान हूं।